जब हम दावे की फ्रेमिंग करेंगे, प्लेंट की फ्रेमिंग करेंगे, तो ऑर्डर वन में हमने देखा कि पार्टीज की हमको पहचान करनी पड़ेगी कि कौन सी पार्टीज को हम प्लेंटिफ बनाएंगे और कौन सी पार्टीज को हम डिफेंडेंट बनाएंगे, और फिर उनकी जॉइनिंग के बारे में देखना पड़ेगा कि कौन-कौन से लोग इसमें जॉइन हो सकते हैं। क्योंकि जो ही कोई क्लाइंट कोर्ट में आता है तो वो तो अपने फैक्ट्स एडवोकेट को बता देता है, लेकिन अब हमें उस, उसकी पूरी कहानी को एक प्लेंट के रूप में कैसे लिखना है, ये फिर एडवोकेट का काम शुरू होता है। तो आज ऑर्डर टू में हम पढ़ेंगे कि हम अब कोज ऑफ एक्शन को कैसे ऑर्गेनाइज करें, कोज ऑफ एक्शन की ज्वाइनिंग कैसे करें। क्योंकि नॉर्मल रूल जो है वो ये कहता है कि आप जो भी रिलीफ प्राप्त करना चाहते हैं वो एक ही मुकदमे में आप प्राप्त कर लें और सारे रिलीफ आपको एक ही मुकदमे में लिखने पड़ेंगे। अगर आपने सारे रिलीफ एक ही मुकदमे में नहीं लिए हैं और फिर आप दूसरा मुकदमा करते हैं तो वो बार हो जाएगा, मतलब उस पर इस order 2 rule 2 के अनुसार रोक आ जाएगी और आप वो दावा, आप दू-, दूसरा सूट नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए joining of cause of action भी उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना जॉइनिंग ऑफ पार्टीज। तो फ्रेंड्स, हमने आज हम पढ़ रहे हैं ऑर्डर टू के बारे में। हमारी जो पूरी cpc है वो सेक्शन 26 से शुरू हुई। हमने सेक्शन 26 पढ़ा क्योंकि इस तरह हम cpc अगर पढ़ेंगे तो हमें पूरा उसका एक प्रैक्टिकल खांचा समझ में आ जाएगा, और अगर प्रैक्टिकल समझ में आ गया तो हम उसकी थ्योरी भी फिर आराम से याद कर पाएंगे और एग्ज़ाम में बेहतर तरीके से लिख पाएंगे। तो सेक्शन 26 से हमारी प्लेंट की शुरुआत हुई। किसी भी मुकदमे की हमारी शुरुआत सेक्शन 26 से होती है और सेक्शन 26 से अटैच हैं ये दोनों ऑर्डर 1 और 2। ऑर्डर 1 को हमने पढ़ लिया, आज हमारे ऑर्डर 2 की बारी है। हमने एक फॉर एग्जांपल हमने एक सूट लिया है division of property and permanent injunction का, लेकिन इसमें किसी भी टाइप का सूट शामिल हो सकता है। तो हमने जॉइंडर ऑफ पार्टीज की ऑर्डर 1 में बात की और आज हम joinder of cause of action के बारे में बात करेंगे। इस ये जो ऑर्डर है इसमें 7 रूल्स हैं। ये जो 2 नंबर का ऑर्डर है इसमें 7 रूल्स हैं और ये पहला रूल जो है ये कहता है frame of suit, यानी वाद की विरचना।
Every suit shall, as far as practicable, be framed so as to afford grounds for final decision upon the subjects in dispute and to prevent further litigation concerning them. एक तो मैं आपको यहाँ बीच में रोकूंगी और ये कहूँगी आप अपनी पेन पेंसिल साथ में ले लीजिए, अपना बेयर एक्ट साथ में खोल लीजिए और हम उसी, उम, के अकॉर्डिंग इसमें पढ़ते चलेंगे। तो यहाँ इस बेयर एक्ट के रूल नंबर फर्स्ट में ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है, afford grounds for final decisions upon the subject in dispute, यानी जो डिस्प्यूट हमारा है उसके, उसमें क्या फाइनल डिसीजन होगा, क्या फाइनल डिसीजन हम चाहते हैं, उसके अकॉर्डिंग हमको ग्राउंड्स लिखने पड़ेंगे, हमको दावे के आधार लिखने पड़ेंगे कि हम किन-किन आधारों पर ये दावा पेश कर रहे हैं। हर वाद की विरचना यथाव साध्य ऐसे की जाएगी कि विवादग्रस्त विषयों पर अंतिम विनिश्चय करने के लिए आधार प्राप्त हो जाए। हमको फ्रेमिंग इस तरह सूट की करनी है कि हम वो आधार कोर्ट को बता सकें कि हम ये प्लेंट क्यों लाए हैं और किन आधारों पर हमने ये सूट फाइल किया है, ठीक है। और हमको ये भी ध्यान में रखना है कि prevent further litigation concerning them, वो जो हमारा विवाद है, जो डिस्प्यूट है, उसमें हम फर्दर कोई लिटिगेशन नहीं कर पाएंगे, इसलिए जो भी आधार हैं उनको इसी दावे में हमको सोचना है, क्योंकि ये रूल फर्स्ट पहले ही ये कह देता है कि आपको एक तो फाइनल डिसीजन करने के लिए क्या आधार लेने हैं वो आपको बताने पड़ेंगे, और दूसरा आधार इस तरह लेने पड़ेंगे कि जो आगे की फर्दर लिटिगेशन है, आगे की जो मुकदमेबाजी है वो रुक जाए। तो ये हमारे जनरल रूल हैं, ठीक है। अब रूल नंबर दो भी इसी जनरल रूल, अ, की पुष्टि करता है, और इसका जो एक नंबर क्लोज है रूल नंबर दो का, वो ये कहता है every suit shall include the whole of the claim. Whole of the claim बड़ा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, ठीक है। होल ऑफ द क्लेम कि सारा का सारा जो मुकदमा है वो हमको यहाँ पूरा का पूरा लिखना पड़ेगा। Which the plaintiff is entitled to make in respect of the cause of action. जो कॉज ऑफ एक्शन प्लेंटिफ को अराइज हुआ है, प्लेंटिफ को, अ, प्लेंटिफ उसके लिए इंटाइटल्ड है, वादी उसके लिए इंटाइटल्ड है, हकदार है, तो वो पूरा का पूरा अपना क्लेम यहाँ लिखेगा। But a plaintiff may relinquish any portion of his claim in order to bring the suit within the jurisdiction of any court. लेकिन साथ में ये भी बात की गई है कि प्लेंटिफ जो है, वादी जो है, वो रेलिंक्विश कर सकता है अपने किसी भी क्लेम का पोर्शन, यानी अपने, अपना जो दावा है, अपना जो कॉज ऑफ एक्शन से उसको जो भी, अ, राइट उसको प्राप्त हो सकते हैं, तो वो उनमें से उन राइट को, उन क्लेम को वो रेलिंक्विश कर सकता है, मतलब छोड़ सकता है, त्याग सकता है।
है ना। तो यूँ तो नॉर्मल रूल तो क्या है कि पूरा का पूरा दावा ही उसको कोर्ट के सामने रखना पड़ेगा, लेकिन अगर वो उस भाग को छोड़ना चाहे और किसी पर्टिकुलर न्यायालय की अधिकारिता लेनी चाहे तो उस न्यायालय की अधिकारिता लेने के लिए वो उसका कुछ भाग छोड़ सकता है। जैसे न्यायालय की अधिकारिता से यहाँ क्या मतलब है, जैसे कोई वाद यूँ तो अगर वो पूरा का पूरा दावा अगर लेता है तो उसको मान लो डिस्ट्रिक्ट जज के यहाँ वो दावा पेश करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन वो जो प्लेंटिफ है वो ये विचार करता है कि अगर वो डिस्ट्रिक्ट जज के यहाँ दावा पेश करेगा तो हो सकता है उसको कुछ दिक्कत हो, उसकी, उसका कुछ फाइनेंशियल बर्डन ज़्यादा बढ़ जाए, क्योंकि कई बार अगर ज़्यादा वैल्यू का दावा होगा तो देखिए कोर्ट फीस भी उतनी ही ज़्यादा लगेगी। तो इसलिए कोर्ट फीस वो ही सोचता है कि मैं इस कोर्ट फीस को बचाना चाहता हूँ और मजिस्ट्रेट कोर्ट में ही वो अपना दावा लाना चाहता है, तो फिर वो अपने किसी भाग को, अपना जो राइट है, क्लेम है, उसको छोड़ सकता है, रेलिंक्विश कर सकता है और फिर रेलिंक्विश करने के बाद उस दावे को वो दूसरी कोर्ट में पेश कर सकता है, यानी वो चाहे तो मजिस्ट्रेट कोर्ट में पेश कर सकता है। तो यहाँ मजिस्ट्रेट कोर्ट मैंने फॉर एग्जाम्पल बताया है, ठीक है। तो ये है इसका नॉर्मल रूल। अब इसका रूल दो का सब क्लोज दो, ये बड़ा इम्पोर्टेंट है। दो का रूल दो सब क्लोज दो, दावे के भाग का त्याग, त्याग। जहाँ वादी दावे के किसी भाग के बारे में वाद लाने का लोप करता है, लोप का मतलब ओमिशन करता है, या उसे साहस त्याग देता है, यानी इंटेंशनली उसको रिलीज कर देता है, त्याग देता है, रेलिंक्विश कर देता है, वहाँ उसके पश्चात वह इस प्रकार लोप किए गए या त्यक्त भाग के बारे में वाद नहीं लाएगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि वो बार हो जाएगा, उसको दावे करने का फिर अधिकार प्राप्त नहीं रहेगा। जिस भाग को उसने रेलिंक्विश किया है, जिस भाग को उसने छोड़ा है, उसके बाद में वो दूसरा सूट उसके लिए नहीं ला पाएगा। तो इसलिए हम कहते हैं कि जो पूरा का पूरा जो होल क्लेम है वो एक साथ ही क्लेम कर लीजिए, अदरवाइज आप दोबारा उसके लिए सूट नहीं ला पाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल कैसे कि इसमें एक लिस्ट इलस्ट्रेशन दिया हुआ है कि एक आदमी अपना घर दूसरे को किराए पर देता है और उस पर तीन साल का किराया बाकी हो जाता है। मान लीजिए हम कहें कि दो हज़ार पंद्रह का किराया है, दो हज़ार सोलह का किराया है, दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार अट्ठारह और दो हज़ार उन्नीस, ये पाँच साल का किराया उस पर बाकी है।
अब प्लेंटिफ क्या करता है कि 2015, 16, 17 के का जो किराया है उसको छोड़ देता है, रेलिंक्विश कर देता है और केवल 2018 और 19 के किराए के लिए ही कोर्ट में सूट फाइल करता है। तो अब बाद में उसको अगर कोई सलाह दे या उसका खुद का दिमाग चले कि मैंने तो ये 2015, 16, 17 का जो किराया है ये गलत छोड़ दिया है और अब मैं दूसरा सूट इसके लिए दूसरा मुकदमा कर देता हूँ ताकि इन पिछले छोड़े गए तीन सालों का भी किराया मैं वापस प्राप्त कर सकूँ। तो अगर ऐसी पोजीशन है तो ये रूल ऑर्डर दो के रूल दो से बार हो जाएगा, वो फिर दोबारा मुकदमा नहीं कर पाएगा। अब इसके लिए करना क्या पड़ेगा कि इसके लिए वो तो कर देगा भाई, प्लेंटिफ तो मान लो पेश कर देगा, लेकिन अपन ये सोचें कि कोर्ट को क्या पता चलेगा कि उसने ऐसा मुकदमा किया कि नहीं किया। भाई जो ही वो डिफेंडेंट के खिलाफ मुकदमा पेश करेगा और डिफेंडेंट अपना रिटर्न स्टेटमेंट कोर्ट में लेकर आएगा तो वो सबसे पहले एक लीगल आपत्ति इस रूल दो ऑर्डर दो के तहत करेगा और वो ये कहेगा कि ये जो प्लेंटिफ है ये पहले भी इस तरह का दावा ला चुका है और उस वक्त इसने अपना ये किराए का ये तीन साल का किराया है ये रेलिंक्विश कर दिया था और अब ये इस तरह का दावा नहीं ला सकता और ये बार्ड बाय law है और इसमें ऑर्डर टू रूल टू की वो आपत्ति लेगा। तो यहाँ वो रिटर्न स्टेट में भी इस तरह की आपत्ति लेगा और साथ में वो एक अप्लीकेशन भी पेश कर सकता है ऑर्डर टू रूल टू की और ये कहेगा कि इस दावे को खारिज कर दिया जाए क्योंकि ये अपने राइट को, अपने क्लेम को पहले ही रेलिंक्विश कर चुका है। तो आप समझ गए कि ये जो ऑर्डर टू रूल टू है इसकी प्रैक्टिकल अप्लीकेबिलिटी कोर्ट्स में बहुत ज़्यादा है और चूँकि इसकी प्रैक्टिकल अप्लीकेबिलिटी ज़्यादा है इसलिए ये एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये order two rule two important हो जाता है। अब इसका तीसरा पोर्शन क्या कहता है, A person entitled to more than one relief in respect of the same cause of action may sue for all or any of such relief. एक आदमी जो जिसको कोज ऑफ एक्शन अराइज हुआ है, जिसको मुकदमा करने का राइट प्राप्त हुआ है, वो जितने भी रिलीफ मांग सकता है ऑल, यहाँ शू फॉर ऑल यानी सभी रिलीफ के लिए वो मुकदमा कर सकता है या उनमें से किसी रिलीफ के लिए मुकदमा कर सकता है। तो यहाँ भी बार बार यही बात की जा रही है कि जितने अनुतोष उसको लेने हैं, जितनी रेमेडी उसको प्राप्त करनी है, वो अपने एक ही दावे में लिख दे।
But if he omits except with the leave of the court to sue for all such relief, he shall not afterwards sue for any relief so omitted. लेकिन वो उनमें से कोई ओमिट कर देता है तो फिर वो बाद में नहीं कर पाएगा। लेकिन यहाँ एक शब्द, एक सेंटेंस लिखा हुआ है, न्यायालय की इजाज़त के बिना, न्यायालय की इजाज़त के बिना, यानी अगर उसको कोई, कोई अपना रिलीफ छोड़ना है जिसके लिए वो अभी मुकदमा नहीं लाना चाहता, तो न्यायालय की इजाज़त से वो छोड़ सकता है और फिर उसके लिए वो बाद में मुकदमा ला सकता है। तो अगर कोर्ट से परमिशन ले लेता है तो फिर वो छोड़ सकता है। तो अपने आप तो नहीं छोड़ सकता, अपने आप तो उसको सारा ही एक साथ लाना पड़ेगा, लेकिन अगर वो कोर्ट से परमिशन लेता है तो फिर वो छोड़ सकता है। तो कोर्ट से कब परमिशन लेगा कि वो दावे के साथ ही जो है उसको एप्लीकेशन लगानी पड़ेगी। अब <clears throat> तो ये जो ऑर्डर टू का रूल टू है ये बड़ा इम्पोर्टेंट है। और इसका कारण क्या है, ये ऐसा प्रोविज़न हमने क्यों बनाया है? ये ऐसा प्रोविज़न इसलिए बनाया है कि देखिए तीन बातें हैं, हमने क्रिमिनल law में भी देखा, डबल जियोपार्डी का रूल देखा कि एक ही अपराध के लिए किसी व्यक्ति को दो बार प्रोसिक्यूट नहीं किया जा सकता और दो बार पनिश नहीं किया जा सकता। तो यहाँ भी डबल जियोपार्डी से सिमिलर रूल ही यहाँ भी लागू होता है कि हम एक ही कॉज ऑफ एक्शन के लिए, एक ही घटना के लिए, एक ही कार्य के लिए दो मुकदमे नहीं ला सकते, क्योंकि हम इससे उस व्यक्ति को परेशान नहीं कर सकते, क्योंकि अगर हम बार-बार एक ही कॉज ऑफ एक्शन लेकर उस व्यक्ति को परेशान करेंगे तो ये कानून के लिए अच्छा नहीं माना जाता है, इससे डिफेंडेंट परेशान होता है। पहला कारण तो ये। दूसरा, एक कोर्ट्स में बर्डन बढ़ता है, कोर्ट्स पर भी बर्डन बढ़ता है, राजकोष पर बर्डन बढ़ता है, क्योंकि इससे अगर एक ही पार्टी कई मुकदमे, एक ही घटना के कई मुकदमे कर देगी, मान लीजिए दस मुकदमे वो एक ही घटना के कर देती है, तो कोर्ट का भी समय ख़राब होता है, कोर्ट को भी फाइनेंशियल हानि होती है, उनको इतने कर्मचारियों को ये सब मैनेज करने के लिए पैसा देना पड़ता है, सैलरी देनी पड़ती है, तो राजकोष को घाटा होता है और कोर्ट्स पर बर्डन पड़ता है। इसलिए ये मल्टीप्लिसिटी ऑफ सूट को रोकने के लिए, मल्टीप्लिसिटी ऑफ लिटिगेशन को रोकने के लिए, ज़्यादा मुकदमों को रोकने के लिए ये प्रोविज़न बताए गए हैं कि जो पार्टी कोर्ट में आना चाहती है, जिसके साथ कोई घटना हुई है, उसको कोई कॉज ऑफ एक्शन प्राप्त हुआ है, है ना, तो वो सारे अपने रिलीफ एक ही बार में मांग कर एक ही दावा करें। ये इसमें बात कही गई है रूल टू में, ठीक है। अब आता है रूल नंबर तीन, ये कहता है joinder of cause of action के बारे में। अब ये देखिए बार बार एक ही चिले रूल, इस ये जो इसके रूल हैं ऑर्डर टू के, इनमें बार बार एक ही बात कही जा रही है कि सारे आधार लेने पड़ेंगे और सारी जो दावे, जितना भी उसका क्लेम है वो एक साथ ही लेना पड़ेगा। अब उसी के सिमिलर ये रूल तीन भी यही बात कहता है कि हमको सारे कोज ऑफ एक्शन जॉइंडर करने पड़ेंगे। तो joinder of cause of action के बारे में बात कर रहा है कि जितने भी हमको उस एक ही घटना से जितने कोज ऑफ एक्शन अराइज हुए हैं, जितने राइट अराइज हुए हैं, वो सब के सब हम उनको जोड़ देंगे। क्या कह रहा है, उसके सिवाय जैसा अन्यथा उपबंधित है। अब इसका कोई अपवाद हो सकता है, यहाँ इससे शुरुआत होती है सेव एज अदरवाइज प्रोवाइडेड, यानी अपवाद अगर है तो उसकी तो बात अलग है, अदरवाइज जनरल रूल ये है कि वादी उसी प्रतिवादी या संयुक्ततः उन्हीं प्रतिवादियों के विरुद्ध कई वाद हेतु एक ही वाद में संयोजित कर सकेगा। यानी अगर डिफेंडेंट है, एक डिफेंडेंट है या बहुत सारे डिफेंडेंट हैं और जितने भी कोज ऑफ एक्शन, ए, लेकिन घटना एक ही होनी चाहिए, ठीक है, एक ही घटना होनी चाहिए और उसी घटना से वो कोज ऑफ एक्शन अराइज होना चाहिए, तो वो सारे के सारे कोज ऑफ एक्शन वो ज्वाइन कर सकेगा। और ऐसे वाद हेतुक रखने वाले कोई भी वादी जिनमें वे उसी प्रतिवादी या संयुक्ततः उन्हीं प्रतिवादियों के विरुद्ध संयुक्ततः हितबद्ध हो, ऐसे वाद हेतुकों को एक ही वाद में संयोजित कर सकेंगे। Interested and any plaintiff having cause of action in which they are jointly interested again the same defendant, यानी डिफेंडेंट एक ही हो सकता है, सेम डिफेंडेंट हो सकता है और सेम डिफेंडेंट्स हो सकते हैं, यानी बहुत सारे डिफेंडेंट हो सकते हैं, jointly may unite such cause of action in the same suit, उनको सबको वो इकट्ठा कर लेगा। जैसे हम अभी हम division of property and permanent injunction का दावा कर रहे हैं, हमने ये एग्जाम्पल लिया, हमने उसका प्लेंट भी ड्राफ्ट कर लिया अपने पहले वीडियो में कि एक आदमी आता है और वो ये कहता है कि मेरे भाई चाचा वगैरह मुझे अपनी प्रॉपर्टी में हिस्सा नहीं दे रहे, इसलिए मेरी संपत्ति का बंटवारा किया जाए और साथ में उनको रोका जाए कि वो मेरी प्रॉपर्टी का बेचान ना करें। अब ये देखिए यहाँ पर, अ, उसको दो रिलीफ मिल रहे हैं, है ना, और दो कोज ऑफ एक्शन एक ही घटना में अराइज हो रहे हैं कि एक तो वो प्रॉपर्टी का हिस्सा नहीं दे रहे उसको और दूसरा उसकी संपत्ति को बेच रहे हैं। तो वो दो रिलीफ कोर्ट से एक साथ मांग रहा है कि एक तो मेरा हिस्सा दिलवाया जाए और जब तक मेरा हिस्सा नहीं, ए, मिलता तब तक उनको रोक दिया जाए कि वो मेरी संपत्ति का बेचान ना करें, मेरा उसलिए परमानेंट इंजंक्शन मुझे दिया जाए कि वो मेरी संपत्ति को ना बेच सकें। तो यहाँ दो, उम, कोज ऑफ एक्शन एक साथ और दो रिलीफ एक साथ जॉइंट कर दिए गए हैं। तो ये हमको यहाँ पे, अ, ध्यान रखना है, अ, joint of cause of action. लेकिन, अ, घटना अगर अलग-अलग है और कोज ऑफ एक्शन, अ, उस घटना से रिलेटेड नहीं है तो फिर वो उसमें अलग मुकदमा कर सकेगा, फिर उनको वो जॉइंट नहीं कर सकेगा। ठीक है, तो when causes of action are united the jurisdiction of the courts as regard the suit shall depend on the amount और value of the aggregate subject matter at the date of instituting the suit. अब यहाँ एक बात और भी आती है कि अगर सारे कॉज ऑफ एक्शन वो यूनाइट कर देता है, जोड़ देता है, तो फिर कोर्ट के जुरिडिक्शन का क्या होगा, कोर्ट का जुरिडिक्शन हम कैसे नापेंगे। तो इसमें ये बात लिखी हुई है कि ये जो एग्रीगेट वैल्यू है सब्जेक्ट मैटर की, इस पर ये डिपेंड करेगा। तो यहाँ आप अपने बेरक्ट में निशान लगा लीजिए, अमाउंट और value of the aggregate subject matter. ये बड़ा इंपॉर्टेंट शब्द है कि जो कॉज ऑफ एक्शन, जैसे अभी हमने डिवीजन ऑफ प्रॉपर्टी की बात करी और परमानेंट इंजंक्शन की बात करी, तो डिवीजन ऑफ प्रॉपर्टी और परमानेंट इंजंक्शन, इन दोनों को जोड़ के हम दावे की वैल्यू तय करेंगे और इस वैल्यू के आधार पर कोर्ट का ज्यूरिडिक्शन, अ, इसमें करें, हो, वो कोर्ट का ज्यूरिडिक्शन नापेंगे कि ये फिर कौन सी कोर्ट में मुकदमा हमको करना पड़ेगा और कौन से दिन देखेंगे, at the date of the institution of the suit, जिस दिन हम दावा संस्थित कर रहे हैं उस तारीख को हम ये इसकी एग्रीगेट वैल्यू देखेंगे। ठीक है, अब ये तो जनरल रूल हो गया। अब जो रूल नंबर चार और पाँच हैं वो कुछ कुछ इसके, अ, एक्सेप्शंस हैं, अपवाद हैं। वो क्या कहते हैं, रूल चार ये कहता है कि only certain claim to be joined for recovery of immovable property, कि जैसे इमूवेबल प्रॉपर्टी की रिकवरी का कोई दावा है तो फिर कुछ ही क्लेम उसमें ज्वाइन किए जाएंगे। No cause of action shall unless with the leave of the court be joined with a suit for the recovery of immovable property. यानी नॉर्मल रूल तो ये है कि हम सारे कॉज ऑफ एक्शन एक साथ जोड़ देंगे, लेकिन अगर प्रॉपर्टी की रिकवरी, इमूवेबल प्रॉपर्टी की रिकवरी के कोई सूट है तो वहाँ ये अपवाद, अपवाद है और वहाँ हम कॉज ऑफ एक्शन को एक साथ जॉइंट नहीं करेंगे। अगर हमको जॉइंट करने हैं तो हमको कोर्ट की परमिशन लेनी पड़ेगी with the leave of the court, और इसके लिए हमको एक अलग से कोर्ट, जो हमारा सूट है, प्लेंट है, उसके साथ अलग से एप्लीकेशन फाइल करनी पड़ेगी कोर्ट में। अब कौन-कौन से इसमें, लेकिन साथ में नीचे और अपवाद दिए हुए हैं कि लेकिन कुछ जो चीज़ें हैं वो तो हमको साथ में ही लेनी पड़ेंगी, जैसे उस दावाकृत संपत्ति या उसके किसी भाग के अंतःकालीन लाभों या भाटक की बकाया के लिए दावे। यानी ये जो मैसने प्रॉफिट्स हैं या एरियर्स हैं, एरियर्स ऑफ रेंट हैं, जैसे कोई आदमी संपत्ति का, जैसे मान लो किराएदारी का सूट मान लेते हैं हम, एक आदमी अपने मकान खाली कराना चाहता है, तो मकान खाली करवाने के साथ साथ उसका जो बकाया किराया है, मान लो किराएदार ने पिछले तीन साल का किराया नहीं दिया है, तो वो जो पिछले तीन साल का किराया है उसका दावा भी वो साथ में ही करेगा। ऐसे नहीं होगा कि प्रॉपर्टी को खाली कराने का, मकान को खाली कराने का दावा तो वो कर दे और एरियर ऑफ रेंट का नहीं करे। अगर फिर एरियर ऑफ रेंट का नहीं किया है उसने तो फिर वो order rule, order 2 rule 2 से बाहर हो जाएगा, बाध्य हो जाएगा, फिर वो दूसरा सूट इसमें नहीं कर पाएगा। ठीक है, फिर है claims for damages for breach of any contract under which the property और any part thereof is held, यानी जिस संविदा के अधीन वह संपत्ति या उसका कोई भाग धारित है उसके भंग के लिए नुकसानी के लिए दावे। कई बार क्या होता है कि कोई कॉन्ट्रैक्ट दो पार्टीज ने आपस में किया और फिर वो कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच हो गया, तो अगर वो आदमी ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के लिए कोई दावा लाता है तो साथ में उसको डैमेज का दावा भी साथ में लाना पड़ेगा। तो अगर डैमेज का दावा जो है मूल दावे के साथ ही उसको करना पड़ेगा, अगर वो नहीं लाया है तो फिर डैमेज का दावा वो अलग से नहीं कर पाएगा। इसी तरह claims in which the relief sought be based on the same cause of action, तो जो सेम कॉज ऑफ एक्शन के आधार पर जो भी रिलीफ हैं वो एक साथ ही लाने पड़ेंगे। Provided that nothing in this rule shall be deemed to prevent any party in a suit for foreclosure or redemption from asking to be put into possession of the mortgaged property. अब हम जानते हैं कि हमारे पास जैसे कोई आदमी मॉर्गेज रख देता है अपनी संपत्ति को, मॉर्गेज का मतलब बंधक रख देता है कोई संपत्ति को, तो बंधक संपत्ति के बारे में दो दावे और होते हैं, एक फोरक्लोजर का दावा होता है, एक रिडम्पशन का दावा होता है, यानी उनको हिंदी में बोलते हैं एक पुरोबंध का दावा होता है, एक मोचन का दावा होता है। तो यहाँ ये कहा गया है कि इस नियम की किसी भी बात के बारे में ये नहीं समझा जाएगा कि ये पुरोबंध या मोचन के किसी वाद में किसी भी पक्षकार को ये मांग करने से निवारित करती है कि बंधक संपत्ति का उसे कब्जा दिलाया जाए। तो इसके कहने का मतलब है कि बंधक संपत्ति का अगर उसको कब्जा प्राप्त करना है तो अगर वो फोरक्लोजर या रिडम्पशन का दावा भी अगर पेश करता है तो साथ में वो अपनी मॉर्गेज संपत्ति का कब्जा भी साथ में मांग सकता है। यानी फोरक्लोजर और रिडम्पशन के दावे में वो मॉर्गेज्ड संपत्ति का जो रिलीफ है उसको भी साथ में जॉइंट करेगा। ठीक है, तो ये इस तरह की वो मांग इस, अ, रूल 4 में करेगा। अब है रूल 5। रूल 5 में आप जानते हैं कि जो लोग विल करते हैं, वसीयत करते हैं और फिर वो मर जाते हैं तो उसका एग्जीक्यूटर या एडमिनिस्ट्रेटर नियुक्त किया जाता है या फिर उनके हेयर्स होते हैं जो उनके वारिस होते हैं। तो ये रूल 5 ये कहता है कि अगर कोई डेड पर्सन है, उसकी संपत्ति का कोई व्यक्ति प्रबंधन कर रहा है, उसकी संपत्ति को, अ, एडमिनिस्ट्रेटर कर रहा है, उसकी संपत्ति की का पर मैनेज कर रहा है उसकी संपत्ति को, साधारण शब्दों में आप यूँ समझो, तो फिर वो उस डेड पर्सन की संपत्ति का प्रबंधन अलग होगा और खुद अगर पर्सनल उसकी कोई संपत्ति है तो उसका प्रबंधन अलग होगा।
उन दोनों संपत्तियों को वो मिला नहीं सकता है, दोनों दावों को वो एक नहीं कर सकता है। तो जैसे ये, इससे क्या मतलब है आपका? इससे ये मतलब है, यूँ समझिए, जैसे मान लो कोई मुख्यमंत्री हैं, तो मुख्यमंत्री अगर वो हैं तो एक तो उनकी पद के हिसाब से हैसियत है कि मुख्यमंत्री होने के नाते वो कोई काम करते हैं, और एक काम उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में है, पर्सनल उसकी है। तो मुख्यमंत्री भी कोई आदमी होता है, तो एक तो वो मान लो मुकदमा करें तो राज्य की संपत्ति के लिए करें तो वो उनकी हैसियत अलग होगी, और एक उनकी खुद की प्रॉपर्टी के लिए वो मुकदमा करें। तो इस तरह यहाँ एडमिनिस्ट्रेटर और एग्जीक्यूटिव, ये जो एग्जीक्यूटर है, यहाँ उनकी भी दो हैसियत होती हैं। एक तो वो डेड पर्सन है, जो मरा हुआ आदमी है, जिसकी वो उसकी वस, उसकी वसीयत के आधार पर उनको एग्जीक्यूटर बनाया है या एडमिनिस्ट्रेटर बनाया है, तो उसकी संपत्ति का प्रबंधन करेंगे, मैनेजमेंट करेंगे, और एक उनकी खुद की है। तो ये तो आप साधारण व्यक्ति भी बता सकता है कि दोनों मामले ही अलग-अलग होंगे। किसी निष्पादक, प्रशासक या वारिस द्वारा या उसके विरुद्ध उसका हैसियत में लाया गया कोई भी दावा व्यक्तिगत रूप से उसके द्वारा या उसके विरुद्ध लाए गए दावों से तब तक संयोजित नहीं किया जाएगा जब तक कि अंतिम वर्णित दावों के बारे में यह भी कथन नहीं किया गया हो कि वे उस संपदा के बारे में पैदा हुए हैं। यानी जो व्यक्तिगत दावे हैं खुद की प्रॉपर्टी के, वो उस डेड प्रॉपर्टी, उस डेड पर्सन की प्रॉपर्टी का कोई अगर दावा है तो वो दोनों आपस में जॉइंट नहीं होंगे। लेकिन एक परिस्थिति में जॉइंट हो सकते हैं जब अगर ये लगता हो कि उसकी खुद की प्रॉपर्टी और जो, जो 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 डेड पर्सन की प्रॉपर्टी है जिसके बारे में ये मुकदमा हो रहा है उनके आपस में कोई रिलेशन हो, तो फिर वो इस तरह कर सकते हैं, अदरवाइज तो नहीं कर पाएंगे। ये हो गया पाँच नंबर। अब छः नंबर रूल क्या कहता है? छः नंबर रूल कोर्ट को पावर देता है। वो ये कहता है कि power of court to order separate trials, यानी ये जो कोज ऑफ एक्शन को जोड़ना घटाना है, मुकदमे करने हैं, इसमें कोर्ट की तो अपनी पावर जो है वो सबसे ऊपर होती है। यानी कोर्ट को लगता है कि किसी joinder of cause of action से कोई एम्बरेस पैदा हो जाएगा, यानी कोई उलझन पैदा हो जाएगी, कोई डिले पैदा हो जाएगी, तो ऐसी स्थिति में वो सेपरेट सेपरेट ट्रायल का ऑर्डर कर सकता है। यानी जनरल रूल तो इन्होंने क्या कह दिया, जनरल रूल तो ये कह दिया कि पार्टीज जो है, प्लेंटिफ जो है अपना मुकदमा सारे रिलीफ के लिए एक साथ पेश करेगा और सारे कोज ऑफ एक्शन को एक साथ ही जॉइंट कर देगा। लेकिन साथ में कोर्ट को ये पावर दे दी कि कोर्ट की पावर जो है वो सबसे ऊपर है। कोर्ट को लगता है कि इससे परेशानी होगी पक्षकारों को और अनावश्यक कोई डिले होगा, तो फिर कोर्ट उनको जॉइन, जॉइंडर करने से मना कर सकता है कि ये कोज ऑफ एक्शन ये आपको ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है और न्याय हित में आप इसको अलग-अलग पेश करें। तो ये कोर्ट की पावर के बारे में बात करता है। अब जैसे हमने ऑर्डर वन में पढ़ा कि पार्टीज गलत ज्वाइन कर दी, पार्टीज को गलत ज्वाइन कर दिया, तो ऐसी स्थिति में फिर क्या होगा? तो वहाँ हमने ऑर्डर वन रूल टेन की एप्लीकेशन और ऑर्डर वन रूल थर्टीन की एप्लीकेशनों में ये बात की कि इस तरह जो डिफेंडेंट है वो आपत्तियाँ कर सकता है। तो यहाँ भी कोज ऑफ एक्शन की आपत्ति की जा सकती है और ये रूल सेवन जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ऑर्डर टू का रूल सेवन ये कहता है कि वाद हेतुकों के कुसंयोजन के आधार पर सभी आक्षेप यथासंभव शीघ्रतम अवसर पर किए जाएंगे। यानी एक तो डिफेंडेंट कोज ऑफ एक्शन के मिस जॉइंडर को लेकर आपत्ति कर सकता है। अब वो कब करेगा? निश्चित तौर पर जब डिफेंडेंट कोर्ट में आ जाएगा तभी उसको प्लेंट के बारे में पता चलेगा, जब वह प्लेंटिफ कोर्ट में पेश कर देगा अपना दावा, और दावा पेश करने के बाद वो उसका डिफेंडेंट का नोटिस जारी करवाएगा, समन जारी करवाएगा, फिर डिफेंडेंट कोर्ट में आएगा और आके वो प्लेंट देखेगा, तब जाकर वो आपत्ति करेगा। लेकिन ऐसी आपत्ति एक तो उसको अर्लीस्ट पॉसिबल अपॉर्चुनिटी पर करनी चाहिए, यानी जितना पॉसिबल हो, जो ही समन उसको मिला और कोर्ट ने उसने कोर्ट में आकर अपनी उपस्थिति दी तो ही उसको कर देना चाहिए। हालांकि इसमें अर्लीस्ट पॉसिबल अपॉर्चुनिटी को परिभाषित नहीं किया गया है और ये सारा मामला कोर्ट पर ही छोड़ा गया है। अब मान लो कोई आदमी इश्यूज के समय ये इस तरह की एप्लीकेशन लाता है तो प्लेंटिफ तो ये कहेगा कि ये अर्लीस्ट नहीं है क्योंकि इसको तो आने के बाद इसने रिटर्न स्टेटमेंट पेश कर दिया और इतना सारा टाइम कोर्ट ने इसको गंवा दिया है इसके साथ, तो ये पहले इसने ये पहले पेश कर सकता था। लेकिन डिफेंडेंट ये कहेगा कि अभी तो इशूज ही बने हैं, अभी तो एविडेंस चालू ही नहीं हुई, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह आपस में वो बिहेवियर इसमें दिखाते हैं। लेकिन यहाँ ये रूल सेवन की एप्लीकेशन जो है वो डिफेंडेंट पेश कर सकता है और इसमें वो आपत्ति लेगा कि प्लेंटिफ ने misjoinder of cause of action किया है तो इसका दावा जो है वो खारिज कर दिया जाए, या फिर इसमें ये अपना इसको दुरुस्त करे, इसको इसमें अमेंडमेंट करे, तो वो कुछ भी करे। तो इस तरह की आपत्ति ली जा सकती है। फिर इसकी एप्लीकेशन, ये जो रूल सेवन की एप्लीकेशन है ये कोर्ट में डिफेंडेंट पेश करेगा, इसके बाद उसकी नकल प्लेंटिफ को दी जाएगी, इसके बाद दोनों की बहस सुनी जाएगी और फिर कोर्ट इसमें ऑर्डर जारी करेगा। तो सिविल में आप देखिए ये जो ऑर्डर्स हैं इसमें कहीं भी जो सिविल मुकदमे हैं कहीं भी घबराने की ज़रूरत नहीं होती है। एक इसमें प्लेंट पेश किया जाता है, प्लेंट पेश करने के बाद डिफेंडेंट आता है, डिफेंडेंट आकर अपना रिटर्न स्टेटमेंट पेश करता है, फिर इश्यूज बनते हैं और इश्यूज बनने के बाद एविडेंस शुरू हो जाती है। तो इसके बीच में ये छोटी छोटी जो एप्लीकेशनें हैं ये सिविल मुकदमों में लगती रहती हैं और कोर्ट इनको तय करता हुआ चलता है, इनको सेटल करता हुआ चलता है। तो ये बेसिक चीज़ें सिविल मुकदमे की हैं, इसलिए हम मैं कहती हूँ cpc बिल्कुल भी टफ नहीं है। क्या टफ है इसमें?
को प्लेंट पेश कर दिया, प्लेंट के बाद रिटन स्टेटमेंट पेश हो गया और दोनों पक्षकार अपनी अपनी जो भी प्रॉब्लम है वो कोर्ट में लाते रहते हैं एप्लीकेशनों के माध्यम से, कोर्ट वो एप्लीकेशन डिसाइड करता रहता है। तो यहाँ भी ऑब्जेक्शन एज टू मिसजॉइंडर वो पेश कर सकता है। प्लेंट जो डिफेंडेंट है वो कोर्ट में आते ही देखता है कि ये तो गलत कर दिया, ये तो इन्होंने इन कोज ऑफ एक्शन ही गलत जोड़ रखे हैं, तो वो आकर अपनी पेश कर देगा। ठीक है, इन ऑल केसेस, अच्छा इसमें एक चीज़ और है, in all cases where issues are settled. अभी इन्होंने थोड़ा सा हमको अर्लीस्ट पॉसिबल अपॉर्चुनिटी है उसकी, उसको थोड़ा सा डिफाइन करने की कोशिश की है कि अर्लीस्ट पॉसिबल अपॉर्चुनिटी से क्या मतलब है कि यूँ तो उसको आते ही कर देना चाहिए, but in all cases where issues are settled, यानी इशूज जो ही बन जाते हैं तो इशूज से पहले पहले इशूज के लेवल तक तो उसको अपनी एप्लीकेशन पेश ही कर देनी चाहिए, इसके बाद वो नहीं कर पाएगा। At or before such settlement unless the ground of objection has subsequently arisen and any such objection not to taken shall be deemed to have been waived. अच्छा, इसमें एक बात और इन्होंने समझाई है कि एक तो ये है कि जैसे इश्यूज तक उन्होंने कोई ऑब्जेक्शन डिफेंडेंट ने नहीं उठाया, उसका कारण एक तो ये हो सकता है कि मान लो उस वक्त तक इस तरह की कोई प्रॉब्लम ही नहीं हो, अगर प्रॉब्लम ही बाद में आएगी, मान लो वादी जो है बाद में अपना अमेंडमेंट करा ले प्लेंट में, और प्लेंट में अमेंडमेंट कराकर कोई वो नया उसमें ऐड कर लेता है कोज ऑफ एक्शन, तो फिर आपत्ति जो है ऑब्जेक्शन भी बाद में आएगा।